Hello friends, मैं हूं Manish Verma और आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Learn Of Techno पर। डियर फ्रेंड, हमारी जो वन लाइनर MCQ की सीरीज है वो कंटिन्यू चल रही है। पहले की वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल पर आपको प्रॉपर प्लेलिस्ट मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप पहले के वीडियो को देख सकते हैं। 50 से 60 वीडियो वो हमारी कंटिन्यू हो चुकी है और लगातार आपके लिए ये सीरीज है वो चलती रहेगी। इसके अलावा अगर आप कोई भी कंपटीशन लेवल या एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये सीरीज आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट होने वाली है। तो वीडियो को एंड तक जरूर वॉच कीजिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हर शाम 8 बजे आपको मिलता है एक नया वीडियो ओनली ऑन हमारे चैनल पर। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, एंड तक जरूर वॉच करना। फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर आज का, इलेक्ट्रोड की लंबाई होती है। वेल्डिंग इलेक्ट्रोड की यहाँ पर बात की गई है, तो उसकी जो नॉर्मली लंबाई रखी जाती है कितनी रखी जाती है, क्योंकि अलग-अलग साइज में आपने देखा होगा कुछ छोटे इलेक्ट्रोड मिलते हैं, कुछ बड़े इलेक्ट्रोड होते हैं, तो उसकी लंबाई है वो कितनी होती है। तो इलेक्ट्रोड की लंबाई 150 से 450 मिलीमीटर तक होती है। 150 से 450 मिलीमीटर तक देखने के लिए आपको मिल जाता है। सेकंड क्वेश्चन है, कोर वायर का व्यास होता है। ये किसकी कोर वायर की बात की गई है? तो ये बात की गई है कोर वायर इलेक्ट्रोड के कोर वायर। इलेक्ट्रोड का कोर वायर क्या चीज़ होती है? तो इलेक्ट्रोड के ऊपर हमने देखा कि फ्लक्स लगा हुआ होता है, एक सफ़ेद सा चूना सा लगा हुआ होता है जो फ्लक्स होता है, और पीछे के भाग में क्या होता है कि इलेक्ट्रोड दिखाई देता है, वहाँ पर फ्लक्स नहीं लगा होता है, ओनली इलेक्ट्रोड ही रहता है वहाँ पर। तो वो जहाँ पर फ्लक्स नहीं लगा है, ओनली इलेक्ट्रोड है, ओनली छड़ आपको दिखाई दे रही है, तो वो कोर वायर होता है। और कोर वायर का व्यास कितना होता है? तो वो होता है 1 से 25 मिलीमीटर तथा इससे भी अधिक हो सकता है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो इलेक्ट्रोड होता है, वेल्डिंग रोड जो होती है, उसका साइज, उसका व्यास है वो कोर वायर के डायमीटर से लिया जाता है, कोर वायर के व्यास से लिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, इसमें दिया हुआ है पोलारिटी किसे कहते हैं। पोलरिटी किसे कहते हैं, पहले भी पीछे की क्लास में भी क्वेश्चन आया था। तो पोलरिटी डीसी करंट बहने की दिशा को पोलरिटी कहते हैं। इसमें एक होती है रिवर्स होती है, एक होती है फॉरवर्ड, दो प्रकार की पोलरिटी होती है, जिसको स्ट्रेट और रिवर्स भी बोला जाता है, स्ट्रेट और बैकवर्ड भी बोला जाता है। ठीक है, दो प्रकार की पोलरिटी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोलरिटी कितने प्रकार की होती है? तो अभी जस्ट मैंने आपको बताया था दो प्रकार की होती है, स्ट्रेट पोलरिटी और रिवर्स पोलरिटी। ठीक है, स्ट्रेट और बैकवर्ड भी बोल सकते हो, फॉरवर्ड और रिवर्स भी बोल सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रोड नेगेटिव किसे कहते हैं? इलेक्ट्रोड नेगेटिव किसे बोला जाता है? तो स्ट्रेट पोलरिटी को इलेक्ट्रोड नेगेटिव बोला जाता है और इलेक्ट्रोड पॉजिटिव रिवर्स पोलरिटी को इलेक्ट्रोड पॉजिटिव के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो ये छोटे छोटे क्वेश्चन हैं, मोस्ट इम्पोर्टेंट बन जाते हैं, इनका नॉलेज आपको होना ज़रूरी होता है, तो इसीलिए मैं आपके लिए इस प्रकार के क्वेश्चन है वो लेकर आता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, आर्क की लंबाई कितने प्रकार की होती है? तो आर्क, आर्क की लंबाई कितने प्रकार की होती है? तो आर्क की लंबाई है वो तीन प्रकार की होती है, नॉर्मल, लंबी और छोटी, यानी कि लंबी, मीडियम और छोटी, तीन प्रकार की आर्क की लंबाई होती है। इसमें जो मीडियम वाली है वो ज़्यादातर हम यूज करते हैं, ठीक है, जो नॉर्मल में बोला जाता है। तो इसमें क्या होती है, आर्क की लंबाई है वो तीन से पाँच मिलीमीटर तक रखी जाती है। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रोड पॉजिटिव किसे कहते हैं? तो रिवर्स पोलरिटी को, जैसे मैंने आपको बताया था इलेक्ट्रोड नेगेटिव है वो स्ट्रेट पोलरिटी को कहते हैं, वहीं पर इलेक्ट्रोड पॉजिटिव है वो रिवर्स पोलरिटी को बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्क वेल्डिंग की स्थितियाँ होती है। आर्क वेल्डिंग की क्या स्थितियाँ होती है? Flat welding, horizontal welding, overhead welding और वर्टिकल वेल्डिंग। आर्क वेल्डिंग की स्थितियाँ यानी कि कितनी पोजीशन होती है, तो फ्लैट वेल्डिंग कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कर सकते हैं, और ओवरहेड, ओवरहेड क्या होती है, सर के ऊपर से जैसे छत में कहीं पर वेल्डिंग करनी हो तो वो ओवरहेड वेल्डिंग के अंतर्गत आती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्क वेल्डिंग में कितने प्रकार के दोष होते हैं? तो दो प्रकार के डिफेक्ट होते हैं, एक तो दिखाई देने वाले और एक दिखाई नहीं देने वाले, यानी अंदरूनी डिफेक्ट्स होते हैं वो दिखाई हमें नहीं देते हैं नंगी आंखों से, और दूसरे बाहरी जो डिफेक्ट्स होते हैं वो नंगी आंखों से दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, फ्यूजन या नॉन प्रेशर वेल्डिंग कौन सी होती है? फ्यूजन या नॉन प्रेशर वेल्डिंग, एक प्रेशर वेल्डिंग होती है, एक फ्यूजन वेल्डिंग होती है। दो वेल्डिंग मैंने आपको कल की क्लास में बताया था। तो फ्यूजन वेल्डिंग और non pressure welding, fusion welding को नॉन प्रेशर वेल्डिंग भी बोला जाता है, ठीक है, क्योंकि इसमें प्रेशर वो नहीं लगता है। तो गैस वेल्डिंग होती है वो नॉन प्रेशर वेल्डिंग होती है या फिर फ्यूजन वेल्डिंग के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रिक आर्क द्वारा वेल्डिंग करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो इलेक्ट्रोड का प्रयोग किया जाता है। इलेक्ट्रिक आर्क वेल्डिंग करनी है तो वहाँ पर किसका यूज करेंगे? इलेक्ट्रोड का यूज किया जाता है। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग में कितनी पद्धतियाँ पाई जाती है? ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग में कितनी पद्धतियाँ होती है, यानी कि कितने तरीके से कर सकते हैं, तो ये डिपेंड करता है प्रेशर के अकॉर्डिंग। तो क्या है, ऑक्सी एसिटिलीन वेल्डिंग में दो पद्धतियाँ पाई जाती है, हाई प्रेशर सिस्टम और लो प्रेशर सिस्टम। यानी कि एक में हाई प्रेशर सिस्टम रहेगा जहाँ पर क्या होगा कि गैस का प्रेशर वो ज़्यादा रहेगा, और एक लो प्रेशर सिस्टम होगा जिसमें गैस का प्रेशर है वो कम रहता है। ठीक है, तो इसी के अकॉर्डिंग इसमें दो पद्धतियाँ होती हैं, हाई प्रेशर सिस्टम और low pressure system. Next question यहाँ पर दिया हुआ है, तो इसमें दिया हुआ है एसिटिलीन के लिए मुख्यतः दो कौन सी गैसों का प्रयोग किया जाता है? एसिटिलीन के लिए कौन सी दो गैसें यूज करते हैं? तो ऑक्सीजन और एसिटिलीन करते हैं। तो यहाँ पर क्या ऑक्सी एसिटिलीन लिखना था, यहाँ पर ऑक्सी आना था, तो ये थोड़ा सा गलत हो गया है। ऑक्सी एसिटिलीन के लिए कौन सी दो गैसें होती है? तो ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस ही यूज करते हैं हम गैस वेल्डिंग में ज़्यादातर। ठीक है, कई जगह आपने देखा होगा एलपीजी गैस भी यूज होती है, कई जगह कुछ और गैसें भी यूज होती है, लेकिन वो कार्य के अकॉर्डिंग रहती है। नॉर्मली गैस वेल्डिंग में हम ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैस का ही यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीजन सिलेंडर का रंग होता है। ऑक्सीजन गैस सिलेंडर जो होता है वो काले रंग का होता है, इसकी जो पाइप होती है वो भी काले रंग की होती है। ऑक्सीजन गैस सिलेंडर के जितने भी इक्विपमेंट होते हैं उन पर राइट हैंड थ्रेड कटी होती है और ऑक्सीजन गैस सिलेंडर है ये हाई क्वालिटी की स्टील से बनाया जाता है, जिसमें इसका गैस का प्रेशर की बात करें तो 120 से 150 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर में इसका प्रेशर वो रहता है। वहीं पर एसिटिलीन का बहुत ही कम रहता है। तो ये भी पूछ लिए जाते हैं, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट थे मैंने आपको क्लियर कर दिए हैं एक ही बार में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर दिया हुआ है ऑक्सीजन सिलेंडर किस धातु का बना होता है? तो ऑक्सीजन गैस सिलेंडर है वो किस मेटल का बना होता है? तो उच्च क्वालिटी की स्टील का, हाई क्वालिटी स्टील का बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो ऑक्सीजन सिलेंडर में गैस कितनी प्रेशर से भरी जाती है? गैस का प्रेशर पूछा गया तो 120 से 150 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर प्रेशर से भरा जाता है। ये मैंने आपको एक ही बार में क्लियर कर दिया जितने भी क्वेश्चन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि ऑक्सीजन सिलेंडर वालों पर कौन सी चूड़ियाँ कटी होती है? तो जैसे कि मैंने आपको बताया था ऑक्सीजन गैस सिलेंडर के जितने भी इक्विपमेंट होते हैं जिन पर थ्रेड्स कटी होती है उन सब में राइट हैंड थ्रेड है वो कटी हुई होती है। ठीक है, वहीं पर अगर एसिटिलीन की बात करें तो ये मेहरून या लाल रंग का सिलेंडर मिलता है, मेरून या लाल रंग की ही इसकी पाइप मिलती है। एसिटिलीन गैस सिलेंडर के जितने भी इक्विपमेंट होते हैं जिन पे थ्रेड्स कटी होती है उन पर लेफ्ट हैंड थ्रेड कटी हुई होती है।
अगर मैं इसमें गैस के प्रेशर की बात करूँ तो 15 से 16 किलोग्राम है वो प्रति सेंटीमीटर प्रेशर से भरी जाती है। वहीं पर अगर ऑक्सीजन की बात करें तो 120 से 150 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर की रहती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, घुली हुई एसिटिलीन सिलेंडर में एसिटिलीन भरने का प्रेशर कितना होता है? तो ये तो मैंने आपको भी क्लियर कर दिया कितना होता है, तो 15 से 16 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर होता है। ठीक है, वहीं पर ऑक्सीजन सिलेंडर में ऑक्सीजन की मात्रा है वो 120 से 150 किलोग्राम प्रति सेंटीमीटर भरी जाती है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। डियर फ्रेंड, अगर आपको अच्छा लगा है वीडियो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।